नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज का वीडियो मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल से संबंधित है। जो भी अभ्यर्थीगण इसका फॉर्म भर चुके हैं या फिर भरने के इच्छुक हैं तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि अगर आप किसी वैकेंसी की तैयारी करते हैं तो सबसे पहला आपका लक्ष्य ये होता है कि इसका टॉप स्कोरिंग मार्क कितना हो ताकि स्टेप के अगले स्टेप के लिए हम क्वालिफाई हो सकें। तो अगला स्टेप इसका फिजिकल है। फिजिकल भी आपका सौ नंबर का है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि फिजिकल के लिए अगर मैं क्वालिफाई करता हूँ तो फिर मुझे रिटर्न में कितने नंबर लाने ज़रूरी हैं। पिछली बार आपने देखा कि बहुत से अभ्यर्थी ऐसे थे जो प्रैक्टिस सेट में अच्छे मार्क्स ला रहे थे, लेकिन जब वो वहाँ पेपर देने गए तो पेपर का रोल कुछ अलग हुआ और वो डिस्क्वालीफाई हो गए, क्योंकि उन्होंने अपने आप को एक अच्छे पॉइंट ऑफ व्यू से जज नहीं कर पाया कि कितने नंबर मुझको लाने चाहिए ताकि मैं अगले स्टेप के लिए क्वालिफाई हो सकूँ। तो मैंने आप सबके लिए एक वीडियो बनाया है मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल से संबंधित, जो कि 2021 में वैकेंसी आई थी और इस बार 2023 में आई है। कौन कौन से उनमें अंतर हैं, इस बार ज़्यादा सिलेक्शन होने के चांस क्यों बन रहे हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं। आइए, जब आपने देखा कि 2020 में ये वैकेंसी आई थी, सॉरी 2021 में ये वैकेंसी आई और अब आई है 2023 में ये वैकेंसी। आपने देखा कि उस टाइम फॉर्म भरे गए आपके 12 लाख और इस टाइम आपके फॉर्म भरने के चांस इसलिए ज़्यादा जताए जा रहे हैं क्योंकि मुझे लगता है कि फॉर्म 15 लाख भरे जाएंगे। पहला स्टेप तो आपका ये है कि तीन साल की आपने भैया दे रखी है इसमें छूट। तीन साल की छूट मिलने का मतलब है कि तीन लाख फॉर्म एक्स्ट्रा भरे जाएंगे पिछले के मुकाबले। दूसरी बात, आपने देखा कि पिछली बार जो वैकेंसी आई थी वो सिर्फ चार हज़ार पदों के लिए थी और इस बार वैकेंसी की मात्रा सात हज़ार चार सौ ग्यारह है। अमूमन देखें तो आप लगभग दो गुना वैकेंसी मिली है आपको देखने के लिए। जब वैकेंसी की संख्या ज़्यादा होती है तो वो ज़्यादा लोगों को आकर्षित करती है अपनी ओर कि मुझ मेरे अंदर फॉर्म भरने की क्षमता ज़्यादा है, यानी वैकेंसी ज़्यादा है तो बच्चे भी ज़्यादा आकर्षित होते हैं कि हाँ वैकेंसी अच्छी खासी है, फॉर्म जरूर भरो। और जब वैकेंसी कम होती है तो बच्चे इग्नोर करना सीख जाते हैं कि इस बार सिलेक्शन नहीं मिलेगा क्योंकि कम चांस रहते हैं। अदर स्टेट वालों को इसमें पाँच परसेंट की छूट ही मिलती है वैकेंसी की। तो पिछले बार आपने देखा कि चार हज़ार वैकेंसी थी तो लगभग अदर स्टेट वालों को दो सौ वैकेंसी ही मिली, इस बार थोड़ी ज़्यादा मिल जाएंगी। लेकिन चांस ये रहता है कि अधिकतर बच्चे जो गांव से बिलोंग करते हैं उनकी पहली सोच यही होती है कि कांस्टेबल की एक नौकरी मुझे मिल जाए, किसी भी स्टेट में मिल जाए। तो अमूमन पंद्रह लाख तो फॉर्म भरे ही जाने हैं। अब बात करते हैं कि आपका एक सेफ स्कोर क्या होना चाहिए जो आपको अगला स्टेप क्वालिफाई करा सके, वो भी हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ आपके माइंड में ये नहीं होना चाहिए कि अगला स्टेप ही क्वालिफाई करना है, आपको हर स्टेप क्वालिफाई करना है और आपको क्वालिफाई करने के बाद आपको जो सपना देख रखा है खाकी वर्दी का वो भी पूरा हो सके। आपने देखा कि पंद्रह लाख फॉर्म भरे गए हैं इस बार, या भरे ही जाएंगे, पंद्रह लाख से तो नीचे बात होनी नहीं है, क्योंकि मैंने आपको दोनों रीजन बता दिए, उम्र में छूट प्लस वैकेंसी भी ज़्यादा है तो ज़्यादा बच्चे आकर्षित होते हैं। अगर पंद्रह लाख फॉर्म भरे गए हैं और इसमें उन्होंने बताया कि वैकेंसी का सात गुना कैंडिडेट हम फिजिकल के लिए पास करेंगे। वैकेंसी आपके पास कितनी है? सात हज़ार चार सौ ग्यारह। इसका सात गुना कैंडिडेट अगर हम बात करें तो सात एकम सात, सात एकम सात, सात चौको अट्ठाईस के आठ लगी दो, सात इक्यावन, इक्यावन हज़ार आठ सौ सतहत्तर बच्चे फिजिकल के लिए क्वालिफाई हुए। जबकि फॉर्म कितने न हो रहे? पंद्रह लाख बच्चे फॉर्म थे जिन्होंने फॉर्म भरा है और इक्यावन हज़ार आठ सौ सतहत्तर ही सिर्फ फिजिकल के लिए क्वालिफाई करेगा। यानी कि आप ये देख सकते हैं कि चौदह चौदह लाख बच्चे तो ऐसे हैं जो डायरेक्ट बाहर किए गए हैं और एक लाख में से भी अगर आप देखें तो इक्यावन हज़ार ही लिए गए हैं, बाकी और भी फेल किए गए हैं। तो इससे आपको ये पता चलता है कि मेरिट का लेवल कहाँ तक पहुँच सकता है। जो भी अभ्यर्थी इस टाइम प्रैक्टिस सेट दे रहा है, चाहे किसी भी कैटेगरी से हों, अगर वो सोच रहा है कि मेरे पैंसठ, सत्तर या पचहत्तर पर सिलेक्शन हो जाएगा, तो भैया आप गलत उम्मीद में जी रहे हैं। पहले तो ये सोच अपनी हटा दीजिए और एक अच्छा माइंड माइंड सेट लेकर चलिए कि आपको 80 प्लस हर हाल में प्रैक्टिस सेट में लेके आने ही आने हैं। दूसरी बात, अगर जनरल कैंडिडेट का बच्चा है या फिर ओबीसी है या फिर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं, तो उनको ये बात याद रखनी है कि पचासी प्लस भैया आपको टच करने ही करने हैं। बाकी अगर आप S C S T candidate हैं तो आप थोड़े बहुत नंबर कम रख सकते हैं, लेकिन अभी आपका माइंड यही होना चाहिए कि 80 प्लस हर हाल में होना चाहिए। क्योंकि अगर आप देखें कि अगर आप ये सोचते हैं कि मेरा जो रिटर्न है वो कमज़ोर है, मैं फिजिकल में मार्क्स अच्छे खासे लेके भी क्वालिफाई कर सकता हूँ, तो माइंड गलत आपका चल रहा है। अगर मैं कहता हूँ कि आपके पास वैकेंसी है सात हज़ार चार सौ ग्यारह और फिजिकल के लिए बच्चे पास किए गए हैं इक्यावन हज़ार ही मान के चलते हैं। अब इक्यावन हज़ार में से अगर टॉप स्कोरिंग के साथ दस हज़ार बच्चों ने भी फिजिकल क्वालिफाई किया जिनके अच्छे खासे मार्क्स हैं, और मुझे चाहिए सिर्फ बच्चे सात हज़ार, तो तीन हज़ार बच्चे तो ऐसे होंगे उन्हें डिस्क्वालीफाई भी करना है, तो फिर वहाँ वो मेरिट देखेंगे रिटन एग्ज़ाम वाली। अगर रिटन एग्ज़ाम में उन्होंने मेरिट लगाई तिरासी, तो उनको जो तीन हज़ार बच्चे डिस्क्वालीफाई करने हैं तो उनको लगभग तीन या चार नंबर बढ़ाई उनने मेरिट। अगर मान के चलिए सतासी मेरिट अंत पहुंची है अंतिम में, तो तीन हज़ार बच्चे डिस्क्वालीफाई हो गए, उनको सेफ बच्चे सात हज़ार चार सौ ग्यारह मिल गए। अंतिम फिर क्या कार्य किया गया, रिटर्न मेरिट बढ़ाई गई। तो आपका पहला कदम ही रिटर्न, जो रिटर्न के लिए है वो मजबूत होना चाहिए ताकि दूसरे कदम में आपको दिक्कत फिजिकल में ना आए। तो मेरिट जब आपकी फिजिकल के लिए बने तो वो मेरिट आपको अच्छे खासे नंबर के साथ बनवानी है आपकी, लगभग आपको 80 प्लस नंबर, और जनरल और ओबीसी कैंडिडेट EWS हैं तो पचासी नंबर आपके हर हाल में आने ही चाहिए। I hope video में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट हुए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और भी वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।